नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको बहुत बहुत स्वागत है। तो आप सब लोग कैसे हैं? तो आज आपके सामने मैं फिर से एक नया स्टॉक के बारे में जानकारी लेके आया हूँ। देखिए, आज का जो स्टॉक है, आज का जो कंपनी है, वो टोटली एक स्टील सेगमेंट से बिलोंग करते हैं, एक स्टील इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं। तो स्टील इंडस्ट्रीज से बिलोंग करने वाला जितने सारे कंपनीज हैं उनमें से आप सभी जानते हैं J S W steel number one है, उसके बाद टाटा स्टील है, उसके बाद आप देखेंगे तो अपोलो स्टील है। तो इस तरीके से बहुत सारे कंपनी, तो बीच में और एक कंपनी गवर्नमेंट कंपनी है सेल, जो स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड। तो ये सारे कंपनी स्टील इंडस्ट्रीज से बिलोंग करते हैं। तो आज मैं जिसके बारे में बात करूंगा वो एक टाटा ग्रुप के एक सबसे बड़ा कंपनी है, टाटा ग्रुप की एक दिग्गज कंपनी है जिसका नाम है टाटा स्टील। तो टाटा स्टील के बारे में आज बात करूंगा क्योंकि एक टाटा स्टील ने एक बहुत बड़ा आ, मतलब प्रोजेक्ट हासिल किया है और प्रोजेक्ट का जो एम ओ यू मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग, तो M O U sorry M O U ये जो मो होता है इसको सिग्नेचर कर चुके हैं। तो कोई भी मो सिग्नेचर हो जाता है तो कंपनी को फाइनली प्रोजेक्ट मिल जाता है। तो सिर्फ इंडिया के प्रोजेक्ट नहीं, यूरोप कंट्री का प्रोजेक्ट है। तो कौन सा वो प्रोजेक्ट है, किसके लिए वो मतलब माल सप्लाई करेगा, किसके लिए वो माल बनाएगा, तो उसी के बारे में बात करूंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखना और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information, updates, IPOs के बारे में जानना है तो इस चैनल के ऊपर बने रहिए, क्योंकि मैं डेली बेसिस बहुत सारे वीडियोस आपके लिए डालता रहता हूँ। तो चलो देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। तो मैं डायरेक्ट आपको वेबसाइट के ऊपर लेके आया हूँ जहाँ पे आपको न्यूज़ के बारे में जानकारी मिलेगा। और इस साइट कौन सा है, बिजनेस स्टैंडर्ड। तो बिजनेस स्टैंडर्ड के ऊपर जाइए, इस डेटा को देखिए, पूरा डिटेल्स में आप चेकआउट करिए और इस साइट को विजिट करिए। तो पूरा क्रेडिट मैं इस साइट को दूंगा क्योंकि अच्छा खासा एक न्यूज़ यहाँ पे पब्लिश किया गया है इस चैनल के माध्यम से। तो आप देखेंगे तो देखिए टाटा स्टील क्या बता रहा है, Tata steel Dutch arms signs MoU. मैं पहले बता चुका हूँ मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग इसका फुल फॉर्म है। मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग क्या होते हैं मैं आपको थोड़ा सा बता दूं। मान के चलिए ये एक आपका एक कंपनी है और दूसरा एक कंपनी है। तो आप क्या कर आप क्या करने वाले हैं, इस कंपनी का जो प्रोजेक्ट है आप लेने वाले हैं और उसका प्रोजेक्ट करके आप उसको देंगे और उससे पैसा लेंगे। तो इसके लिए एक मतलब डील किया जाता है। वो डील एक कागज़ में लिखा जाता है कि इतना डील हुआ, इतना प्रोजेक्ट इतना टाइम में करना पड़ेगा, इस बहुत सारे मतलब जो जो टर्म्स एंड कंडीशन है वो लिखा जाता है। तो उसी को दोनों जो जो कागज़ होते हैं, जो पेपर्स होते हैं, जो स्टैम्प पेपर्स होते हैं, तो उसमें दोनों का ही सिग्नेचर रहेगा। तो इसको बोला जाता है मो। तो ये मो जो मो है तो इसको साइन हो चुके हैं। यहाँ पे देखिए to supply Ford with green steel after 2030। तो मतलब 2030 के बाद कंपनी क्या करने वाला है, ग्रीन स्टील का सप्लाई देने वाला है, और वो भी किसका, फोर्ड का। आप सभी सभी जानते हैं फोर्ड एक यूरोपियन कंपनी है। फोर्ड आप सभी जानते हैं गाड़ियाँ बनाते हैं।
टाटा भी जैसे गाड़ियाँ बनाते हैं उसके उसकी जैसे फोर्ड भी गाड़ियाँ बनाते हैं। इंडिया में भी बहुत सारे फोर्ड का गाड़ी चलते हैं, आप सभी जानते हैं, देखे चुके, देख भी चुके होंगे, बहुत सारे लोगों के पास फोर्ड का गाड़ियाँ भी शायद होंगे। तो इसी कंपनी के साथ बिग डील हुआ है। तो ग्रीन स्टील जो है उसी के यहाँ पे डील हुआ है। अब फोर्ड के बारे में बात करो, चलो मैं एक बार आपको दिखा देता हूँ। हाँ, आप देख सकते हैं फोर्ड का जो गाड़ियाँ है, आप फोर्ड का जो बहुत सारे गाड़ियाँ में, चलो एक बार फोर्ड आपको दिखा देता हूँ, तो अभी आपको और भी क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे हाँ, आप गूगल में सर्च करेंगे, यहाँ पे देखिए फोर्ड का जो गाड़ियाँ है, यहाँ पे देखिए इंडिया का ए मॉडल, ए मॉडल इंडिया में चलते हैं। तो इसी के गाड़ी बनाने के लिए जो स्टील का जरूरत होता है उसी के प्रोडक्ट सप्लाई करेंगे कौन, TATASTEEL. तो एक बहुत बड़ा डील है, बहुत बड़ा साइन है। तो आप देख सकते हैं Tata Steel Dutch arms plan to supply Ford plants in Europe with green steel after 2030 under a preliminary agreement reached by the two companies on Tuesday के दिन। तो कंपनी, दोनों कंपनी एक साथ काम करने के लिए फाइनली वो मतलब फाइनली जो मतलब अंडरस्टैंडिंग है, जो मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग है, उसको सिग्नेचर कर चुके हैं। Tata Steel start producing green steel और स्टील मेड विदाउट यूजिंग, यहाँ पे देखिए fossil fuels in 2030 in plant in जो यहाँ पे नीदरलैंड का जो प्लांट है वहाँ से ही कंपनी बनाएगा प्रोजेक्ट, मतलब स्टील बनाएगा और उसको सप्लाई करेगा। तो Ford wants to have considerable amounts of green steel and we will take step so that we will able to deliver it. मतलब क्या है, कंपनी बता रहा है कि फोर्ड को, फोर्ड का जो साथ जो डील हुआ है, जो ग्रीन स्टील का जो डील हुआ है, वो डील फाइनल हो चुके हैं। अभी जो भी माल भेजना है वो टाइम टू टाइम वो उसको डिलीवरी करते रहेंगे। और वो डिलीवरी कहाँ से करेंगे, टाटा स्टील नीदरलैंड्स। तो नेडल नीदरलैंड्स में टाटा स्टील का एक प्रोजेक्ट है और वहाँ पे फैक्ट्रीज है, वहाँ पे वो बनाएगा और EUROPE को कंट्री, EUROPE कंट्री को जो फोर्ड कंपनी है उसको माल डिलीवरी करेगा। तो ये बहुत बड़ा डील है मेरे हिसाब से, क्योंकि इस डील के हिसाब से कंपनी को फ़ायदा मिलेगा और कंपनी का जो मतलब जो रेवेन्यूज़ है वो इंडिया में ही आपको देखने को मिलेगा, मतलब इंडिया में ही आपको फ़ायदा का मिलेगा, टाटा को ही फ़ायदा मिलेगा और जितने सारे लोग TATASTEEL के ऊपर निवेश करके रखे हैं उसके लिए बहुत बड़ा फ़ायदा मिल सकता है। तो अभी कंपनीज के डिटेल्स के बारे में बात करूँ तो कुछ इस तरीके से डिटेल्स आपको दिखाऊंगा जो डिटेल्स शायद आपने पहले देखे नहीं होंगे। देखिए सबसे पहले उससे पहले फाइनेंशियल रिजल्ट आपको दिखा देता हूँ। देखिए फाइनेंशियल रिजल्ट आप देखेंगे तो कंपनी लगातार खुद का जो रेवेन्यूज है वो बढ़ाते चला जा रहा है, क्योंकि लास्ट ईयर मतलब 2022, तो अभी जो करंट ईयर है उसमें कंपनी देखा जाए तो यहाँ पे जो मतलब रेवेन्यू जनरेट किया करीबन दो लाख।
चालीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा। तो दो लाख चालीस हज़ार करोड़ से भी ज़्यादा कंपनी का रेवेन्यू जनरेट हुआ। और पिछले जो सालों था वहाँ पे भी अच्छा खासा धीरे धीरे रेवेन्यू ज़्यादा हो रहा था। नेट प्रॉफिट के बारे में बात करूँ तो नेट प्रॉफिट आप देखेंगे तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट रेशियो आपको दिखेगा। जैसे कंपनी का जो प्रॉफिट रेशियोज है वो यहाँ पे धीरे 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 गिरते तो चले गए, उसके बाद कंपनी फिर से खड़ा हो गया और अभी कोविड के टाइम में कंपनी बहुत कम प्रॉफिट किए थे, अभी धीरे धीरे वो हाई लेवल तक पहुँच चुके हैं। तो यही है खासियत कंपनी का। साथ ही साथ आप कंपनी का अर्निंग पर शेयर देखेंगे, देखिए जब इनकम बढ़ गया तो अर्निंग पर शेयर भी बढ़ जाएगा। रिटर्न ऑफ इक्विटी भी देखेंगे तो रिटर्न ऑफ इक्विटी भी यहाँ पे पॉजिटिव दिखेगा और बहुत शानदार और स्ट्रॉन्ग लेवल में दिखेगा। हाँ, कंपनी के डेप्थ मुझे थोड़ा सा ज़्यादा देखने को मिला था, point sorry one point six zero percent के आसपास कंपनी का डेप्थ था। आज वो depth point zero sorry point six zero के आसपास हो चुके हैं। इसका मतलब कंपनी का जो डेप्थ है वो डेप्थ को भी कंपनी कंट्रोल में लेके आए हैं। ये सबसे बड़ी खासियत है इस कंपनी का। तो कंपनी इसमें दम है तो इसलिए प्रोमोटर, उसके बाद F I S, D I S, public, हर किसी ने माल उठा के रखा। प्रोमोटर के पास कितना thirty three percent, thirty, thirty four percent आप बोल सकते हैं। एफ I S के पास कितना twenty one percent, public D S के पास कितना नाइनटीन परसेंट, पब्लिक के पास कितना ट्वेंटी फाइव परसेंट। इसका मतलब हर किसी के पास इस कंपनी का हिस्सेदारी आपको देखने को मिलेगा। तो ये खासियत है इस कंपनी का। और स्टील इंडस्ट्रीज आप सभी जानते हैं, स्टील के बिना कुछ भी काम नहीं हो सकते, क्योंकि घर बनाने से देखा जाए तो गाड़ी बनाने तक कुछ भी प्रोडक्ट बनाने के लिए स्टील का जरूरत होता ही है। और इंडिया के सेकेंड लार्जेस्ट कंपनी है और टाटा ग्रुप जो ट्रस्टेड ग्रुप है उसी का ही कंपनी है। तो इस कंपनी का खासियत तो हमेशा आपको देखने को मिलेगा ही। अभी जो चीज़ आपको दिखाऊंगा यहाँ पे वो जो आपने पहले आपको मैं आपके साथ डिस्कस नहीं किया हो तो आज मैं डिस्कस करूंगा, वो है कंपनीज का जो reserve and surplus. Reserve and surplus आपको मैं बहुत बार दिखा चुका हूँ। रिजर्व एंड सरप्लस हमेशा कंपनी का ग्रोथ होना चाहिए। ऑब्वियसली कंपनी ने ग्रोथ किया, अच्छा खासा ग्रोथ भी किया, करीबन करीबन एक लाख पच्चीस हज़ार करोड़ के आसपास कंपनी ने ग्रोथ किया। अभी कंपनी का लॉन्ग टर्म बोरिंग मतलब लॉन्ग टर्म का जो कर्जा है वो भी देखा जाए तो कंपनी का बीस हज़ार करोड़ तक कर्जा है। अभी शॉर्ट टर्म बोरिंग के बारे में बात करूं तो कंपनी का शॉर्ट टर्म में ग्यारह हज़ार नौ सौ करीबन बारह हज़ार करोड़ का कर्जा भी है। अभी जो जो चीज़ आपको देखना चाहिए वो है ट्रेडेड वैल्यूज। तो ट्रेडेड वैल्यूज क्या होते हैं, यही चीज़ मैं आपको दिखाने वाला था, बहुत इंपॉर्टेंस है। ट्रेडेड वैल्यू क्या होते हैं, मान के चलिए आपका एक कंपनी है, आप बाहर की कंपनी से, बहुत सारे कंपनी से माल खरीदते हैं, मतलब रॉ मटेरियल्स खरीदते हैं। तो जो रॉ मटेरियल्स आपने खरीदिया मतलब खरीदारी किए, तो उसके लिए आपको पेमेंट करना पड़ेगा, तो उसको बोला जाता है ट्रेडेड, मतलब उसको जो माल डिलीवरी हो रहा है उसको बोलता है ट्रेड, और उसके लिए जो पेमेंट ड्यूज़ है उसको आपको पेमेंट करना है, उसको बोला जाता है ट्रेड पेबल। तो ट्रेड पेबल के हिसाब से देखा जाए तो कंपनी का यहाँ पे ऑब्वियसली एक अच्छा खासा मतलब पेबल भी धीरे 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 ग्रोथ होता जा रहा है। इसका मतलब कंपनी का बिजनेस बढ़ रहा है, कंपनी का पेमेंट भी ज़्यादा बाकी है अभी। तो यहाँ पे देखिए प्रोविज़न, तो प्रोविज़न भी बहुत इंपॉर्टेंट है कोई भी कंपनी के लिए। तो प्रोविज़न मतलब मान के चलिए, देखिए बैंकिंग के सेक्टर के हिसाब से प्रोविज़न बहुत इंपॉर्टेंस है, सिर्फ यही नहीं कंपनीज के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंस है, क्योंकि देखिए प्रोविज़न पेमेंट हमेशा जितना कम है उतना अच्छा है। क्योंकि मान के चलिए मार्केट में आपने बहुत सारे लोगों को माल दे के रखा, आपका कंपनी है, आपने बहुत सारे लोगों को ब- मतलब माल दे के रखा, वो भी उद, मतलब उधारी में, मतलब उधारी में आपने माल दे के रखा, वो पैसा आपको देखिए मान के चलिए यहाँ पे ये पेमेंट कर दिया, ये पेमेंट कर दिया, मगर ये पेमेंट नहीं किया। इस तरीके से कितने पेमेंट अभी भी मार्केट में पड़े हुए हैं, जो पेमेंट अभी नहीं आ रहा है उसको बोला जाता है प्रोविज़न। तो प्रोविज़न का जो परसेंटेज है वो देखा जाए तो यहाँ पे धीरे-धीरे बढ़ते जा रहा है। एक कंपनी के लिए खतरा है, जितना प्रोविज़न कम रहेगा उतना ही अच्छा रहेगा। तो ये था कंपनी का पूरा डिटेल्स। बहुत सारे और भी चीज़ है, आपको पूरा डिटेल्स एक-एक करके जानना है, सीखना है तो मेरे साथ जुड़े रहिए। आपको मैं सब कुछ दिखाने वाला हूँ, मेरे इतने सालों के एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। तो अंत में इसके बारे में एक ही चीज़ कहूँगा, TATASTEL जैसे कंपनीज के ऊपर आपको निवेश है तो लॉन्ग टर्म के लिए रहिए, और आप निवेश करना चाहते हैं तो अभी आपको एक सस्ते दामों में मिल रहा है, इससे मौका आपको शायद दोबारा ना मिले, तो इसका फ़ायदा आप उठा सकते हैं। देखिए एक कोई रिकमेंडेशन नहीं है, आप एक बार स्टडी करना उसके बाद निवेश करना। तो आशा करता हूँ सारे जानकारी आपको मिल चुका है। मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नेक्स्ट नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।